Deputy C M Keshav Prasad Maurya का बयान भी आया है। इस बड़ी जीत को लेकर बी एस पी एस पी का सूपड़ा साफ हो गया है, ऐसा मौर्य की तरफ से कहा गया है। सब जगह कमल खिल रहा है।
तौर से सबसे पहले तो मैं उत्तर प्रदेश की जनता जनार्दन को, उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता को हृदय से अभिनंदन करूंगा, धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने सुशासन और विकास का पक्ष लिया। माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी, आदरणीय मुख्यमंत्री योगी जी और संगठन के कुशल शिल्पी के रूप में जो पूरा संगठन का सिस्टम इस चुनाव में दिन रात परिश्रम किया, जिसके परिणाम स्वरूप भारतीय जनता पार्टी के सभी नगर निगम में कमल खिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। सपा, बसपा, कांग्रेस का सूपड़ा साफ हो गया है और नगर निकाय चुनाव के जो परिणाम आ रहे हैं उससे मैं यह कह सकता हूं कि वर्तमान भी भाजपा का है और भविष्य भी भाजपा का है।
और इस बड़ी खबर पर हमारे दो सहयोगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, मयूर शुक्ला और विशाल रघुवंशी, दोनों हमारे साथ लखनऊ से जुड़े हुए हैं। मयूर, ये जो नतीजे हैं, ये नतीजे क्या कहते हैं? क्या ये माना जाए कि प्रदेश की जो योगी आदित्यनाथ सरकार है उस पर, उसके कामकाज पर जनता ने मोहर लगा दी है?
हाँ बिल्कुल, देखिए ये जो नतीजे हैं ये इस बात का गवाह है कि जिस जिस तरीके से प्रचार सी एम योगी आदित्यनाथ के जरिए जगह जगह पर जाकर किया गया, नगर निकाय चुनाव को लेकर जो लॉ एंड ऑर्डर की बात की गई, महिला सुरक्षा की बात की गई, कानून व्यवस्था, इसी के साथ जो बुलडोजर की कार्रवाई हो रही है, गुंडे माफियाओं पर जो कार्रवाई हो रही है, ये सब चीज़ें अफेक्ट कर गई और सत्रह के सत्रह नगर निगम में उत्तर प्रदेश में कमल खिलता हुआ नजर आ रहा है। और और जो है इतिहास भी यही रहा है कि नगर निगम में हमेशा से भारतीय जनता पार्टी का कब्जा रहा है। रामाबाई रैली स्थल है जहाँ पर इस वक्त हम मौजूद हैं और आप देख सकते हैं जो है अलग अलग पार्टी के वो अब जीत जीत कर बाहर निकल रहे हैं फूल माला पहनकर और जिंदाबाद के नारे यहाँ पर लग रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी के ज़्यादातर प्रत्याशी जो एक सौ दस वार्ड है राजधानी लखनऊ में, आ, उसमें नगर निगम में, उसमें उन्होंने जीतने का ज़्यादातर प्रत्याशी जो है वो भारतीय जनता पार्टी के हैं। वहीं मेयर की अगर बात करें तो मेयर भी अभी फिलहाल काउंटिंग जारी है, लगभग बाईस चरण की काउंटिंग हो चुकी है, जिसमें से भारतीय जनता पार्टी की जो मेयर है, जो मेयर जो मेयर प्रत्याशी हैं सुषमा खरकवाल, वो फिलहाल एक लाख से ज़्यादा मार्जिन के जो वोट का अंतर है उससे आगे चल रही है। दूसरे नंबर पर समाजवादी पार्टी की वंदना मिश्रा है, तीसरे नंबर पर कांग्रेस पार्टी की प्रत्याशी हैं संगीता जायसवाल, वहीं चौथे नंबर पर जो है वो बी एस पी के प्रत्याशी हैं और पांचवें नंबर पर आम आदमी पार्टी है। तो यहाँ भी कमल खिलता हुआ नगर निगम में दिखाई दे रहा है और एक भारी अंतर से एक बार फिर से
जी जी मयूर, लौटेंगे आपके पास।
लगातार लखनऊ नगर निगम मेयर की अगर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी का ही
विशाल रघुवंशी भी मेरे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, लेकिन इस बीच आपको मेरठ से भी अपडेट दे दें। मेरठ मेयर चुनाव में बड़ा अपडेट आ रहा है, जहां बी जे पी उम्मीदवार चौवालीस हजार आठ सौ चौबीस वोटों से आगे नजर आ रहे हैं।
दूसरे नंबर पर समाजवादी पार्टी का उम्मीदवार है, वहीं ए I am I am का उम्मीदवार तीसरे नंबर पर पहुंच गया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, मेरठ मेयर चुनाव में बीजेपी उम्मीदवार चौवालीस हजार आठ सौ चौबीस वोटों से आगे है। समाजवादी पार्टी का उम्मीदवार पिछड़ते हुए दूसरे नंबर पर है, जबकि एम I am का उम्मीदवार तीसरे नंबर पर है।
तो ये आपको लगातार।
Zee News.